आप कहाँ रहते हैं? यीशु ने उनसे कहा, आओ और देखो। संत योहन का सुसमाचार अध्याय एक पद संख्या अड़तीस और उनतालीस। आप सबों को जय यीशु। आज हम देखेंगे सुसमाचार में प्रभु यीशु अपने पहले शिष्यों को चुनते हैं। फिर एक बार जब योहन अपने दो शिष्यों के साथ वहीं थे, सुसमाचार कहता है उन्होंने प्रभु यीशु मसीह को गुजारते देखा और कहा, देखो ईश्वर का मेमना। और वो दो शिष्य प्रभु यीशु से पूछते हैं, आप रबी कहाँ रहते हैं? रबी यानी गुरुवर, गुरुवर आप कहाँ रहते हैं? प्रभु का उत्तर साधारण, सीधा और सटीक था। वह कहते हैं, आओ और देखो। मेरे प्यारे विश्वासियों, प्रभु आज वही वचन आपके जहन में, आपके कान में डाल रहे हैं, आओ और देखो। मुझे कहाँ पे आना है या मुझे कहाँ पे जाना है, मुझे क्या देखना है? मुझे प्रभु को देखना है, मुझे प्रभु में जाना है, मुझे प्रभु में ही जाना है। कैसे जा सकते हैं प्रभु के पास? प्रभु का वचन को सुनते हुए, प्रभु का वचन को पढ़ते हुए और प्रभु का वचन में लीन होते हुए मैं प्रभु के पास जा सकता हूँ, प्रभु को परख सकता हूँ, प्रभु को अनुभव कर सकता हूँ, प्रभु को अपना सकता हूँ। शायद यही बात उन शिष्यों में थी पहले वाले, जब उन्होंने प्रभु को देखा वो प्रभु के प्रभुमय हो गए, क्योंकि प्रभु को करीब से अनुभव किया। पहले शिष्यों ने प्रभु में क्या देखा, प्रभु में नयापन क्या देखा। मेरे प्यारे भाई भाई और बहनों, जब मैं गिरजाघर आता हूं, मैं प्रार्थना करने के लिए बैठता हूं, मैं प्रभु में क्या देखता हूं? क्या वो करीबी रिश्ता प्रभु में देखता हूं? क्या मैं प्रभु में हो जाता हूं? आज प्रभु आपको और मुझे वही निमंत्रण देते हैं, आओ और देखो। कि मैं तैयार हूं प्रभु के पास जाने के लिए? क्या प्रभु को अनुभव करने के लिए तैयार हूं? यूहन्ना बपतिस्ता ने वो शिष्यों को दिखाया और शिष्यों ने प्रभु को अपनाया और शिष्य प्रभु के साथ रहने लगे।
दैनिक प्रार्थना में मैं भाग लेता हूं, माला विनती मैं जपता हूं, क्या उसके बावजूद में मैं प्रभु के पास आ सकता हूं? प्रभु के करीब मेरा रिश्ता है। प्रार्थना करें, दुआ करें और आज जब प्रभु का वचन सुनेंगे, प्रभु आपको भी कहेंगे, आओ और देखो। आमीन।